नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। कैसे हैं सभी और कैसी चल रही है आप सभी की तैयारी? एक बहुत बढ़िया पद आपके सामने जूनियर असिस्टेंट का, जिसके फॉर्म चल रहे हैं, तीन तारीख लास्ट डेट है, इस फॉर्म को अवश्य भर लीजिए। इसके बारे में समग्र जानकारी मैं आपको देने वाला हूं, कैसे इसकी तैयारी करनी है, कितने बच्चे इसमें शॉर्टलिस्ट होंगे, क्या पीईटी का कट ऑफ जाएगा इसके मुख्य परीक्षा के लिए, और कैसे आप इसकी बहुत बेहतरीन तैयारी करके एक जो आपको अवसर मिलेगा वो आप एक बाबू के पद, एक जो कनिष्ठ सहायक का पद, कनिष्ठ लिपिक का पद होता है, तमाम विभागों में वहां पे बन सकते हो। अगर आप चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा और लास्ट तक वीडियो अवश्य देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक अवश्य करिएगा। एक बहुत बेहतरीन सेशन आप सभी के लिए लेके आया हूँ, एक बहुत बेहतरीन रणनीति आप सभी के लिए लेके आया हूँ। अगर देखा जाए तो यूपी ट्रिपल एस सी लगभग हर साल तमाम विभाग, राजस्व विभाग की बात करें या फिर पीडब्ल्यूडी की बात करें या सिंचाई विभाग की बात करें या फिर बहुत सारे ऐसे सेवा योजन विभाग होते हैं जहां पे हर साल कनिष्ठ सहायक की वैकेंसी निकलती है, एक बाबू का पद होता है। और कहने को ये बाबू लेकिन बहुत बेहतरीन पद होता है। अधीनस्थ में या बोल सकते हो कि उत्तर प्रदेश के सरकारी विभागों में बाबू का जो ग्रेविटी होती है, जो वैल्यू होती है, वो शायद एक जो बाबू है वो बता सकता है, या फिर अगर आप उस इर्द गिर्द उसके रहते हो तो वो आप अच्छी भली बात समझ सकते हो। बहुत बेहतरीन पद होता है। लगभग दो हजार ग्रेड पे की होती है, लेकिन बात केवल दो हजार ग्रेड पे की नहीं है। इसमें जो रुतबा होता है और जो पैसा होता है वो कहीं ज्यादा अच्छा होता है, उसकी सारी चर्चा मैं बाद में करूंगा। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि कैसे हमें इसकी तैयारी करनी है जूनियर असिस्टेंट। और इतिहास में सबसे बड़ा पद अगर देख सकते हो, सबसे ज्यादा पद जो जूनियर असिस्टेंट का है, कनिष्ठ सहायक का है, पचपन सौ बारह पद। ये अभी तक इतने पद नहीं आए और शायद आगे ना भी आए। इतने पद इसलिए आए हैं क्योंकि बहुत सारे विभागों को, चाहे स्वास्थ्य विभाग है या फिर शिक्षा विभाग है, इनके समूह गा और घा की वैकेंसीज को इन्होंने क्या किया है, यूपी ट्रिपल एस सी के अंतर्गत आ गई है। और जिस कारण से वहां के भी जो क्लर्क होते हैं, जो जूनियर असिस्टेंट होते हैं, उनको इसी में सम्मिलित कर लिए गए। लेकिन एक बार वो वैकेंसी से भर जाएगी, फिर धीरे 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 क्या होगी, इस इनके नंबर ऑफ वैकेंसीज कम होती जाएंगी, मतलब कि हर साल कम आएंगे। तो ये शायद बहुत अच्छा अवसर है, पचपन सौ बारह पद बहुत कम ऐसे अवसर होते हैं जब कनिष्ठ सहायक के आपको उत्तर प्रदेश में मात्र देखने को मिले। रिटर्न है इसमें, रिटर्न के बाद आपका टाइपिंग है, टाइपिंग आपका इंग्लिश और हिंदी दोनों में है आपका। और सबसे बड़ी बात है कि टाइपिंग आपको कितने समय मिलेगा टाइपिंग करने में, ये भी बताऊंगा। अगर आपको टाइपिंग नहीं आती तो मिनिमम कितने समय में आप सीख सकते हैं, ये भी इस सेशन में हम लोग बताने वाले हैं। एक बहुत बेहतरीन रणनीति, और आपको मुख्य परीक्षा में क्या सेफ स्कोर लेके चलना है, कितना आपको अटेम्प्ट करना है कि एक बहुत बेहतरीन तरीके से आपकी तैयारी हो। संभावित कट ऑफ क्या होगा उसके बारे में भी चर्चा करते हैं, लेकिन इसके बारे में एक समग्र चर्चा करने से पहले इससे जो लगातार यूपी ट्रिपल एस सी कराता आ रहा है, लगातार इसमें पीटी में बोल सकते हो मुख्य परीक्षा के लिए Shortlisting होती आ रही है, उस पर हम लोग नजर डालेंगे। हालांकि ये तो वो किताबें हैं जो आपको इस कनिष्ठ सहायक के लिए टीम Pariksha Plus अवेलेबल करा रही है इस कोर्स के अंतर्गत, लेकिन इसको मैं बाद में बताऊंगा। मेरा मुख्य उद्देश्य इन किताबों को बताना नहीं है, मुख्य उद्देश्य ये है, अगर आप इसे देखोगे तो ये आपका अभी सत्ताईस सितंबर को आया था, और ये जो चौदह सौ अड़सठ पद पे वीपीओ, वीपीओ के पद के लिए है ना। वीपीओ के पद के लिए यहाँ पे जो भराया गया था फॉर्म मेंस का, उसकी Shortlisting आई थी। इसमें चौदह सौ अड़सठ पद थे और इसके लिए लगभग 45 गुना बच्चे, कितने? 45 गुना बच्चे बुलाए गए हैं। ये मैं क्यों बता रहा हूं इसको भी समझाता हूं। 45 गुना बच्चे बुलाए गए हैं और कुल जो बच्चे हैं इसमें छाछठ हजार छह सौ इक्यानवे बच्चे हैं। अगर इनका कट ऑफ अगर आप देखोगे, कट ऑफ जो है वो 69.8 के आसपास इनका कट ऑफ गया है। दूसरा जो है ये आपका किसका है, ये कनिष्ठ सहायक का है, जो टोटल पद पचपन सौ बारह यहाँ पे बताया है। पहले ये पद कितने थे, अड़तीस सौ इकतीस पद थे। और सबसे बड़ी बात है कि जब आप कोई परीक्षा निकालने जाते हो तो उसके लिए आपको परीक्षा का जो पैटर्न है वो पता होना चाहिए। पहले जूनियर असिस्टेंट कनिष्ठ सहायक का पद बहुत ही बोल सकते हो रैंडम था, या बोल सकते हो केवल हिंदी और रीजनिंग उसमें भरी हुई पड़ी थी, जिससे क्या होता था एक बैलेंस तरीके से उसमें बच्चे नहीं आ पाते थे। अब जैसा वर्क प्रोफाइल है, यूपी ट्रिपल एस सी की बहुत खास बात यह कि ये जितने भी एग्जाम कंडक्ट करा रहा है, जिस पद के लिए आप जा रहे हो आपको उस पद पे जिस प्रकार का कार्य है उस प्रकार से जानकारी आपसे पूछता है। एक बाबू को कंप्यूटर का ज्ञान बहुत अच्छा होना चाहिए, एक बाबू को उत्तर प्रदेश के बारे में जानकारी बहुत अच्छी होनी चाहिए, एक बाबू का जो तार्किक क्षमता है वो बहुत बेहतरीन होना चाहिए कनिष्ठ सहायक का। एक कनिष्ठ सहायक का जो हिंदी की क्षमता है, हिंदी परिज्ञान क्षमता या हिंदी का ज्ञान है, या फिर उसके लिखने की शुद्धियां हैं, वो इतनी शुद्धियां जिसे जांची जाती हैं या फिर पत्र वगैरह जांचे जाते हैं, उसका ये स्ट्रांग होना चाहिए। और सबको मिला के तीस क्वेश्चन, क्योंकि सारा जो कार्य करना होगा उत्तर प्रदेश सरकार में तमाम विभागों के अंदर, चाहे स्वास्थ्य विभाग हो, चाहे फिर आपका शिक्षा विभाग हो, चाहे राजस्व विभाग हो, चाहे पीडब्ल्यूडी हो, चाहे सिंचाई हो, चाहे बीमा विभाग हो, चाहे सेवा योजना हो, किसी भी विभाग की बात करें हम, सब में आपको हिंदी जो है प्राथमिक है और सारे कागजी कार्रवाई जो होते हैं वो किसमें किए होते हैं, वो हिंदी में किए जाते हैं। अगर यहाँ पे थोड़ी सी आपकी तार्किक क्षमता तो चाहिए होती है, सामान्य जानकारी, उसके बाद कंप्यूटर की जानकारी, और ये ऐसे 100 क्वेश्चन 30, 15, 20, 15 और 20 के हिसाब से 120 मिनट में आपका होता है। पहले पैटर्न आपका दूसरा था, अब पैटर्न दूसरा हो गया है। और किस प्रकार से इसमें किस टॉपिक से प्रश्न पूछता है, सिलेबस क्या है, उसकी चर्चा कर ले रहे हैं कि क्योंकि कैसे आपको इस रिटन एग्जाम को क्वालिफाई करना है, सबसे बड़ा चैलेंज ये है। मतलब अगर मैं आपसे बोलूं कि अगर आपकी ये परीक्षा है कितने चरणों में होनी है, तो परीक्षा आपकी पहला चरण तो आपका रिटन ही होगा। जो पहला चरण होगा वो क्या होगा, वो रिटन एग्जाम होगा। वो क्या होगा, वो रिटन एग्जाम होगा। और जो दूसरा चरण होगा वो क्या होगा, वो टाइपिंग का होगा। और जो तीसरा चरण होगा वो किसका होगा, वो डीबी का होगा। तो तीन चरण से आपको गुजरना पड़ेगा, जिसमें सबसे प्रमुख क्या होगा आपका राइटिंग, और दूसरा होगा आपका टाइपिंग। टाइपिंग इसमें हिंदी इंग्लिश दोनों मांगा है, मंगल फॉन्ट पे मांगा है, तो मंगल पे आप दे सकते हो, जिनको मंगल आता है, आसान भी होता है मंगल पे अगर देखा जाए। और बहुत ज्यादा स्पीड, बहुत हाई स्पीड नहीं लेके आनी है, तीस और पच्चीस की स्पीड लेके आनी है क्रमशः अंग्रेजी और हिंदी में, तो बहुत ज्यादा स्पीड भी नहीं मांगा है। अब सबसे बड़ी बात है कि ये जो स्पीड है ये आप ला सकते हो, ये आप सीख सकते हो।
कितने दिन में सीख सकते हो? सीखने वाले बच्चे तो मैं आपको बता दूं कि मुश्किल से 40 से 45 दिन, पिछली वाली जो वैकेंसी थी 40 से 45 दिन में इस स्पीड को प्राप्त करके उन्होंने अपनी इस जॉब में सिलेक्शन लिए थे। लेकिन अगर एक एवरेज देखा जाए तो लगभग दो से तीन महीने, दो से तीन महीने का अगर आप समय दे देते हो तो आपको ये स्पीड आ जाती है, बहुत अच्छी स्पीड आ जाती है। और ये आपको पेपर निकलने के बाद, मतलब रिजल्ट आने के बाद आपको मिनिमम इतना समय मिल जाता है कि आप टाइपिंग सीख सकते हो। इसका मतलब पीईटी में जो भी आप सम्मिलित होते हो वर्ष 2022 के पीईटी में, उसी से ये लिया जा रहा है, वो सारे ही बच्चे यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, जितने भी बच्चे हो सब अप्लाई कर सकते हो, क्योंकि इसका कट ऑफ थोड़ा नीचे जाने वाला है। उसको भी बताता हूं कितना नीचे जाने वाला है। अगर आपके कट ऑफ कितनी कम है तो आप मत भरो, बाकी जितना है वो मैं आपको आगे वीडियो में बताता हूं। तो अब सबसे पहली बात है कि रिटर्न, रिटर्न आपको क्या करना है, रिटर्न क्वालिफाई आपको करना है। रिटर्न क्वालिफाई करने के लिए आपको यह पता होना चाहिए यूपी ट्रिपल एससी रिसेंट में इसकी ट्रेंड एनालिसिस क्या है, प्रश्न किस प्रकार का रख रहा है, कैसे पूछ रहा है। तो यूपी ट्रिपल एससी की अगर मैं इन शॉर्ट बात करूं ना, तो यूपी ट्रिपल एससी के टिकट में आपको आयोग की पिक्चर देखने को मिलती है, कुछ इस प्रकार का सीन यूपी ट्रिपल एससी है। अगर आप उसके यूपी के प्रश्न देखोगे, हिंदी के प्रश्न देखोगे, जीएस के प्रश्न देखोगे, तो ऐसा लगता है कि ये यूपी ट्रिपल एससी नहीं, ये यूपीपीएससी आयोग ने प्रश्न बनाया है। वो कूट के प्रश्न, मैचिंग के प्रश्न, आपके स्टेटमेंट वाले प्रश्न, या फिर आप बोल सकते हो कंफ्यूजिंग प्रश्न, ऐसे प्रश्न क्या करता है यूपी ट्रिपल एससी रख रहा है। और बहुत बेहतरीन, मतलब ऐसे बोलो कि पहले यूपी ट्रिपल एससी के एग्जाम एक फैक्ट बेस पे आप पढ़ के क्या होते थे, निकल जाते थे। अब सीन ऐसा नहीं रहेगा। अगर आपको ये बोले कि नहीं बेटा तुम केवल लूसेंट पढ़ लो, तुम केवल ये पढ़ लो, तुम्हारा सिलेक्शन हो जाएगा, इसका मतलब वो आपका सबसे बड़ा दुश्मन है, आपको बहका रहा है। हकीकत यह है, वास्तविकता यह है, आजकल किसी भी परीक्षा का प्राथमिक पहली बात तो ये कि कट ऑफ बहुत हाई जाता है, क्योंकि कंपटीशन लेवल बहुत ज्यादा बढ़ चुका है, रिसोर्सेज बच्चों को बहुत मिल रहे हैं। मैं ही नहीं, हजारों संस्थाएं आपकी तैयारी करा रही हैं, सबके पास अपना तरीका है और हर बच्चा हर संस्था से जुड़ा होता है। तो ऐसा नहीं है कि वो किसी एक से जुड़ा होता है, मतलब उसे नंबर ऑफ रिसोर्सेज बहुत ज्यादा मिल रहे हैं, तो क्यों ना कट ऑफ बहुत ज्यादा हाई जाए। तो इसलिए कट ऑफ हाई जा रहा है, पेपर का स्तर टफ आ रहा है, तो ये परीक्षा वन लाइनर या फैक्ट केवल पढ़ लेने से नहीं, इसको डीपली और अंडरस्टैंडिंग के साथ पढ़ने से आपका सिलेक्शन होगा, ऐसे सिलेक्शन नहीं होगा। अगर आप इससे पीछे हट रहे हो तो सरकारी नौकरी का सपना छोड़ दो और आज ही जाओ कुछ और काम कर लो, वो ज्यादा बेटर है। क्योंकि हो सकता है मेरी बात बुरी लग जाए, बट हकीकत यही है, आपको मेहनत बहुत करना होगा। जैसे इन्होंने क्या कहा कि पाठ्यक्रम हिंदी, हिंदी में इन्होंने 30 प्रश्न यूपी ट्रिपल एससी को पूछना है और 30 प्रश्न में अगर आप देखोगे कि इससे पहले बारह सौ बासठ वैकेंसी यूपी ट्रिपल एससी की तरफ से ही पीटी 2022 की तरफ से कनिष्ठ सहायक की आई थी, जिसमें से लगभग बत्तीस गुना बच्चे, इकतालीस हजार सैंतीस बच्चे क्या हुए थे, शॉर्टलिस्ट हुए थे। और 32 गुना, ये बोलते हैं 15 गुना, बट क्योंकि नॉर्मलाइजेशन के आ, आ, क्या बोलते हैं दशमलव के दो अंक तक केवल लेते हैं, तो जो बच्चे उसके इक्वल होते हैं सबको बुला लेते हैं। हर कैटेगरी वाइज इस कारण से लगभग उतने ही बच्चे और बढ़ जाते हैं 15 गुना। तो अगर आप देखो 30 से 32 गुना जो बारह सौ बासठ की वैकेंसी 2021-22 में आई थी, उसमें बुलाए गए थे और उसमें जो पेपर हुआ था, पेपर का स्तर अगर आप देखोगे तो ये सिलेबस में क्या लिखा गया, उम्मीदवारों से हिंदी भाषा का ज्ञान तथा उनके समझ एवं लेखन की योग्यता के परीक्षण हेतु प्रश्न पूछे जाएंगे या प्रश्न पत्र माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश के इंटरमीडिएट परीक्षा स्तर के होंगे। और इसने तीन प्रश्न में अगर मैं पांच प्रश्न, तीन प्रश्न में अगर मैं पांच प्रश्न केवल किसकी बात कर दूं, गद्यांश की बात कर दूं, पैसेज की बात कर दूं, तो बाकी 25 प्रश्न इन्होंने डिफरेंट 22 टॉपिक से पूछे हैं। इसका मतलब हिंदी में आपको कोई टॉपिक छोड़ना नहीं। इस 30 प्रश्न के लिए आपको एक समीक्षा अधिकारी के हिंदी से कहीं ज्यादा मेहनत आपको एक यूपी ट्रिपल एस सी के हिंदी में करनी है और बहुत तार्किक रूप से आपको इसकी तैयारी करनी है। केवल आप ऊपर ऊपर जो सैलो बोल सकते हो नॉलेज है उससे काम नहीं बनेगा। इन्होंने अपठित गद्यांश के पांच प्रश्न, वर्णमाला के तीन, संधि, समास, शब्द शुद्धि, विलोम, पर्यायवाची, शब्द युग्म, समास, भाषा विकास, लेखक रचना, अलंकार, क्रिया, काल, सर्वनाम, वाच्य, पदबंध, उपवाक्य, विराम, कारक, उपसर्ग, प्रत्यय, पत्र लेखन, मतलब शायद और यही नहीं हिंदी भाषा का इतिहास, साहित्य, संस्कृति, इनसे भी क्या करते हैं यूपी ट्रिपल एस सी प्रश्न बना रहा है। और ये केवल एक पेपर में नहीं, लगातार उसके जितने भी पेपर देखोगे सब में बना रहा है। तो हिंदी का आपका टॉपिक ये है। ऐसे ही अगर आप देखोगे, अगर मैं कुछ प्रीवियस ईयर का प्रश्न दिखा दूं तो इसमें नाम धातु क्रिया का प्रयोग किसमें, प्रश्न का स्तर देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा पत्र औपचारिक पत्र नहीं है, इनफॉर्मेटल लेटर, इनफॉर्मल लेटर की बात कर रहा है। निम्नलिखित में से कौन से सुमित्रा नंदन पंत की कृति नहीं है, नीचे के उदाहरण में सात संधि का नाम, संधि का नाम किस विकल्प में अशुद्ध है, शुद्ध अशुद्ध बहुत। और प्रश्न बनाने का स्तर देखो, इनमें तीन कॉलम वाइज मैचिंग, नीचे दी गई तालिका में अशुद्ध मेल कौन सा है, यहां पे आपको क्या दिया है, मात्रा के आधार पर, श्वास के आधार पर, उच्चारण के आधार पर। और अब आपको इसमें मतलब एक तीन कॉलम की मैट्रिक्स पे आपको क्या कर रहा है, क्वेश्चन बना रहा है। आप इस प्रश्न देखो, निम्नलिखित में से किस विकल्प के सभी शब्द पर्यायवाची है, तो ये वन लाइनर नहीं पूछ रहा है। ऐसे प्रश्न अक्सर आपको यूपीपीएससी आयोग से देखने को मिलते हैं। तो मैंने एक लाइन जो आपसे बोली, शायद गलत नहीं बोली कि यूपी ट्रिपल एससी के टिकट के पैसे में आपको यूपीपीएससी की पिक्चर दिखाई जाती है, वो है यूपी ट्रिपल एससी का पेपर। आपको तैयारी का स्तर इस समय देखते हुए चलो। साथ में ही अगर मैं रीजनिंग की बात करूं तो रीजनिंग यूपी ट्रिपल एससी की पहले से ही इसे कुख्यात बोल लो या विख्यात बोल लो, ये जो भी आपको समझ में आए उस शब्द का आप यहाँ पे अलंकृत कर सकते हो शब्द को। बट रीजनिंग अभी तक की यूपी ट्रिपल एससी की जब से 2018 के बाद से युवा कल्याण का पेपर देखे होगे आप, मंडी परिषद का पेपर देखे होगे, रीजनिंग ने अपनी एक अलग पहचान बनाई थी यूपी ट्रिपल एससी की, और वो पहचान आज भी कायम है। वो चाहे पीईटी की परीक्षा देखो, वो चाहे कनिष्ठ सहायक की परीक्षा देखो, वो चाहे वीडियो की परीक्षा देखो, वो किसी भी स्तर की परीक्षा अगर आप देखोगे तो रीजनिंग में कोई सेगमेंट छूटता नहीं है। और इसने इसने हालांकि क्या लिखा है, इस परीक्षा के उद्देश्य किसी नई परिस्थिति के समझने, उसके विभिन्न तत्वों को विश्लेषण तथा पहचान करने, तर्क करने की योग्यता को मापता है। इस परीक्षण में ऐसे प्रश्न होंगे जो अन्य दोषों को समझने संबंधी, यहाँ पे कुछ क्लोज ओपन नहीं, डिस्क्लोज नहीं किया है टॉपिक को, बट मैं आपको वो टॉपिक डिस्क्लोज कर रहा हूं कि seating arrangement, blood relation, coding decoding, series missing, syllogism, syllogism जो होते हैं, नाइन वन हो गया, रैंकिंग ऑर्डरिंग हो गया, या फिर अल्फाबेट की जो सीरीज होती है, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन जो कथन होते हैं question, course of action, assumption जो होते हैं वो सारे क्वेश्चन हो गए, डिसीजन मेकिंग हो गई, दिशा के हो गए, डिस्टेंस, डायरेक्शन, कैलेंडर के हो गए, डाइस के प्रश्न हो गए, या फिर आपकी घड़ी के हो गए, एनालॉजी हो गए, और क्लासिफिकेशन, वर्गीकरण, इन सब के प्रश्न आपको देखने को मिलते हैं। और अगर यहां तक देखा जाए तो इस, इस वाले पेपर में अगर आप जो मैं बात कर रहा हूं इसमें आपको क्रमशः काउंटिंग फिगर तक प्रश्न देखने को मिले थे। ये वाले प्रश्न ये कम देखने को मिले, लेकिन यहां से भी प्रश्न अक्सर यूपी ट्रिपल एस सी पूछता आता है। तो ये रहा रीजनिंग। अगर रीजनिंग के प्रश्न देखोगे तो प्रश्न का आप स्तर देख सकते हो एक बार। इसका पेपर आप बारह सौ बासठ वाला देखिए, काउंटिंग फिगर का कितना बेहतरीन क्वेश्चन इन्होंने पूछा था, है ना, नाइन वन का कितना बेहतरीन क्वेश्चन पूछा है सिलॉक्स का। अगर हम लोग यहाँ पे सामान्य जानकारी की बात करें तो सामान्य इन्होंने क्या किया है, सामान्य जानकारी लिखा है। एक बार फिर से आप इनका सिलेबस पढ़ोगे तो कुछ समझ में नहीं आएगा, बट मैं इसके टॉपिक को ओपन करके देता हूं। भूगोल से पूछता है, इतिहास से पूछता है, संविधान से पूछता है। हालांकि ये जो तीन है ये आपको जो पारंपरिक जीएस या बोल सकते हो जो कन्वेंशनल जीएस है, आपको उस आधार पे नहीं पढ़ना है। कन्वेंशनल जीएस मतलब अब आप क्योंकि तीन क्वेश्चन भूगोल से, चार क्वेश्चन इतिहास से, दो क्वेश्चन संविधान से, चार तीन सात दो नौ, नौ से दस प्रश्न आपके पारंपरिक आ, क्या होते हैं सामान्य ज्ञान से होंगे। इसको तैयार करने के लिए आपको पीसीएस लेवल की तैयारी नहीं करनी है। इसके लिए आपको एक बढ़िया रणनीति चाहिए कि आपको किस प्रकार से मेहनत करना है कि जीएस जीए वाले पोर्शन में आपका नंबर अच्छा उठ जाए और 20 प्रश्न पूछेगा, कम पूछ भी नहीं रहे। तो इसके लिए अगर आपको ज्यादा से ज्यादा नंबर उठाने हैं तो आपको एक तो समसामयिकी पे फोकस करना होगा, एक जीके पे फोकस करना पड़ेगा कि उत्सव, अनुसंधान, पुस्तक लेखक, कैलेंडर, राजधानी और मुद्रा। लगातार स्टैटिक जीके के क्वेश्चन क्या होते हैं, ज्यादा ही पूछे जा रहे हैं, तो 10 से 12 क्वेश्चन आपका यहीं पे कवर हो रहा है। उसके बाद अगर आपको करना है तो ये जो आपका भूगोल, इतिहास और बोल सकते हो राज व्यवस्था, इसमें भी स्टैटिक पार्ट के क्वेश्चन क्या करना है, प्रिपेयर करना है, बहुत इतिहास में नहीं जाना है। हालांकि एक बात मैं आपको बता दूं, केवल फैक्चुअल बेस्ड क्वेश्चन नहीं पूछा जाता। ये सबसे अनसर्टन, अगर मैं बोल दूं कि यूपी ट्रिपल एससी का एक समय एसएससी क्या होती थी, एसएससी कुख्यात होती थी, बदनाम होती थी जीएस जीए पोर्शन के लिए। अब जो है वो सबसे ज्यादा बदनाम है यूपी ट्रिपल एससी, क्योंकि इसके भी जीएस का कुछ अंदाजा नहीं होता, कहां से कब कौन सा प्रश्न पूछ रहे, तो उसके लिए बहुत एनालिटिकल बहुत अच्छी आपको प्रिपरेशन करनी चाहिए और इसीलिए टीम Pariksha Plus इस सेक्शन के लिए एक नए सिरे से तैयारी, एक नए सिरे से कंटेंट आपके लिए लेके आती है और बहुत बेहतरीन एक जीके की जो बेहतरीन क्लास हो सकती है किन आयामों को कवर करेगा। एक जो पारंपरिक जीएस है जिसे मैं इतिहास, भूगोल और राज्य व्यवस्था की बात कर रहा हूँ, अर्थव्यवस्था आपके इस यूपी ट्रिपल एससी में उतना डीप नहीं पूछा जाता, शायद ऊपर ऊपर पूछा जाता है या समसामयिक विषय से करंट से मिला के पूछा जाता है। तो आपको कितना बेहतरीन तरीके से आपको तैयार करना है वो टीम Pariksha Plus आपको बताती है, बट आपको थोड़ा सा स्टैटिक और करंट पे फोकस करना है, इस पे कम फोकस करना है और इस पे फोकस करना है तो स्टैटिक वाले पार्ट पे जैसे प्रसिद्ध लड़ाइयां हो गई या भूगोल में जाते हो तो भूगोल में जो मेन फेनोमेना है या मेन बोल सकते हो कॉन्सेप्ट है उनको आपको पढ़ना है। बहुत ज्यादा आपको ऐसे नहीं पढ़ना है कि जो आप पीसीएस वगैरह की तैयारी करते हो उस हिसाब से आपको नहीं पढ़ना है इसमें। दूसरी अगर मैं बात करूं यहाँ पे जैसे पेपर अगर कैसे पूछा था तो पेपर आप देख खुद, खुद आप देख सकते हो, ये तो आपके क्या है करंट के क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन था कोसा सिल्क जो एक भारतीय रेशम कीट मेलाइटा के कोया से प्राप्त होता है निम्नलिखित में से किस राज्य से संबंधित है। मतलब कि सीधा प्रश्न था कोसा सिल्क किस राज्य से में पाया जाता है। तो ये एक बहुत बेहतरीन प्रश्न है, इसे आपको इतिहास, भूगोल और राज्य व्यवस्था की किताबों में डायरेक्ट आपको ये प्रश्न नहीं मिलेगा। पूछा भारत में मानहानि को आईपीसी भारतीय दंड संहिता की किस धारा में परिभाषित किया गया है। आप संविधान का निचोड़ पढ़ लोगे ना तब आप ये प्रश्न कर पाओगे, वरना नहीं कर पाओगे। जनरल आपका संविधान का ये प्रश्न नहीं है, इसीलिए मैं आपको बोला नुआखाई एक फसल उत्सव है, भारत में मुख्य रूप से निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है। ये प्रश्न भी बहुत बेहतरीन प्रश्न पूछा है, तो इसलिए मैं आपसे बोल रहा हूं कि इसके प्रश्न पूछे की प्रवृत्ति बहुत अच्छी हो गई है, इस कारण से आपको अब जैसे निम्नलिखित में से किस घटना के बाद वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि मिली। अगर यह प्रश्न पीएससी का होता, पीसीएस का होता तो ये बोला जाता ये बहुत डीप फैक्ट पूछ रहा है, किताबों को बहुत अच्छे से पढ़ना है। लेकिन आप यहाँ पे भी इन प्रश्नों को करने के लिए नो डाउट किताबों को बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। बट रणनीति ये कहती है कि वहां पे यूपीपीएससी में 15-20 प्रश्न पूछे जाते हैं तो वहां पे आपका पढ़ना समझ में आता है, यहाँ पे 2-3 प्रश्न पूछा जाएगा तो यहाँ पे पढ़ना समझ में नहीं आता, इसलिए यहाँ पे जो कॉमन फैक्ट है उनको पढ़ना है। बाकी आप 4-5 क्वेश्चन छोड़ दो, उसमें भलाई है आपकी तैयारी के दरमियान। इसको मैं आगे समझाता हूँ क्यों मैं कह रहा हूँ। बाकी कंप्यूटर यूपी ट्रिपल एससी का बहुत अच्छा पूछा जाता है, इनमें जो अगर आप सिलेबस देखोगे सबसे ज्यादा डिस्क्लोज इसी को करके दिए थे और जिस प्रकार का सिलेबस था उसी प्रकार से प्रश्न पूछे थे। MS Office, internet and its uses, cyber security, generation, hardware से, सॉफ्टवेयर से, ऑपरेटिंग सिस्टम से, प्रोसेसिंग से, सब कुछ यहाँ पे दिया हुआ है और उसी से प्रश्न पूछे थे और प्रश्नों का स्तर बहुत ही बेहतरीन था। पूछा इन्होंने a major part of Apache Hadoop, Apache Hadoop framework का एक बड़ा हिस्सा किस भाषा में प्रयोग होता है, तो कितना बेहतरीन प्रश्न पूछा गया है। एआई बेस्ड क्वेश्चन पूछा जा रहा है। माइक्रोसॉफ्ट द्वारा कौन सा सेवा संचालित की जाती है, याहू मेल, जीमेल, आउटलुक या फिर आपका आईक्लाउड। तो जैसे आउटलुक जनरली आप सुनते हो माइक्रोसॉफ्ट आउटलुक, ये प्रश्न आपके कंप्यूटर में पूछे जा रहे हैं। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड जैसे प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर में कौन सी विशेषता दस्तावेज इसके आधार पर अंतर्वस्त कंटेंट की तालिका बनाने में सक्षम बनता है। तो यहाँ पे ऐसा नहीं कि बहुत ऊपर ऊपर कंप्यूटर पूछ रहा है, बहुत डीप नॉलेज कंप्यूटर में भी पूछ रहा है, तो बहुत बेहतरीन तरीके से पेपर बनाया जा रहा है। बाकी सबसे बढ़िया जो फैक्टर है वो कौन सा है, उत्तर प्रदेश। और अगर सबसे स्कोरिंग सब्जेक्ट की बात किया जाए तो स्कोरिंग सब्जेक्ट में आपका एक तो आपका यूपी है और दूसरा आपका रीजनिंग है, तीसरा आपका क्या है, हिंदी है। मतलब तीन विषय, हिंदी, रीजनिंग और यूपी। अगर इसको आप बेहतर से तैयार कर लिए तो निश्चित रूप से आप इस परीक्षा में सफल हो सकते हो। मतलब तीस, 30 मार्क की आप हिंदी कवर कर लो, आप 20 मार्क का क्या कर लो, यूपी कवर कर लो, और 15 मार्क का रीजनिंग, क्योंकि ये तीनों स्कोरिंग है, आप इसको मेन फोकस करके पढ़ाई अगर करते हो तो 30 20 50, 50 और अगर 15 की बात किया जाए तो लगभग 65 क्वेश्चन, 50 और 15 की बात किया जाए तो पैंसठ क्वेश्चन जो आपका है, ठीक है, पैंसठ क्वेश्चन जो है वो आपका लगा क्या हो जाएगा, केवल तीन से सौ में से पैंसठ क्वेश्चन आपके इन तीन विषय से बन जाएंगे। अब आपके बच रहे हैं बीस आपका जनरल अवेयरनेस जो बहुत अनसर्टेन है और पंद्रह आपका कंप्यूटर। तो अब आपको जो स्कोर उठाना है वो कौन सिलेक्शन करवाएगा, वो सिलेक्शन करवाएगा कंप्यूटर, क्योंकि अगर इस पंद्रह को जोड़ लोगे तो आपका कितना हो जाएगा, आप अस्सी बटे अस्सी बटे सौ पहुंच जाओगे। और जो बच्चा अस्सी क्वेश्चन इस पेपर में कर देता है उसका नब्बे परसेंट सही होता है, मतलब बहत्तर क्वेश्चन सही होता है, उसको सिलेक्शन लेने से कोई नहीं रोक सकता। ये रणनीति आपकी होनी चाहिए, किस प्रकार करनी है वो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन कंप्यूटर में अब फुल में फुल तो इतना आसान नहीं होता लाना, लेकिन अगर मैं आपको थोड़ा सा यहां पे समझाने का प्रयास करूं कि आपको किस प्रकार से लेके आना है, एक रणनीति आपकी क्या होनी चाहिए, क्या आपको सेफ स्कोर लेके चलना है, क्या आपको लेके चलना है कि आपको इतना मस्ट स्कोर करना ही करना है। तो अगर मैं पहले सेफ स्कोर की बात करूं, सेफ स्कोर करने के लिए आपको एटलीस्ट हंड्रेड में से सेवेंटी प्लस स्कोर करके आना ही आना है, ये आपका स्कोर होना चाहिए। क्यों? क्योंकि पचपन सौ अट्ठारह पद है, पचपन सौ बारह, पचपन सौ बारह पद है, इसमें बोलेंगे कि पंद्रह गुना शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे, पंद्रह गुना शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे, अगर बराबर होंगे तो ये तीस के बराबर होगा, और अगर ये तीस के बराबर हो जाएगा तो ये लगभग वन पॉइंट फाइव लाख बच्चे बुलाए जाएंगे, जिसमें से अगर देखा जाए तो पहले आठ गुना टाइपिंग के लिए बुलाए जाते थे, बीच में दस गुना ही बुलाए गए, लेकिन जनरली तीन गुना भी बुलाए जाते हैं। तो मिनिमम अगर तीन गुना भी वैकेंसी के बुलाए गए तो यहाँ पे करीबन पंद्रह से बीस हजार बच्चे टाइपिंग के लिए बुलाए जाएंगे। अब ये ना समझना कि चालीस पैंतालीस हजार, क्योंकि पहले आठ गुना भी बुला लिए जाते थे, अब आठ गुना नहीं बुलाए जाते हैं। अब आपके पंद्रह से ये कितने, तीन से चार गुना मैक्सिमम, क्योंकि दो हजार उन्नीस वाली वैकेंसी में भी केवल तीन गुना बुलाए गए थे। इस हिसाब से आप देखिएगा तो तीन गुना ही या चार गुना बुलाए जा सकते हैं। बट अगर आठ गुना भी बुलाए गए तो हम उसके लिए भी केस लेके चलते हैं कि या तो या तो केस बनेगा आठ गुना तो चालीस हजार बच्चे बुलाए जाएंगे, और अगर तीन गुना होंगे तो लगभग कितना हो जाएगा, पंद्रह हजार बच्चे बुलाए जाएंगे। अगर पंद्रह हजार बच्चे बुलाए गए तो यह आपका कट ऑफ करीबन चौसठ पैंसठ पे जाएगा सौ में से, जिस स्तर पे पेपर बनता है वैसे। और अगर यहाँ पे आठ गुना बुलाए गए तो हो सकता है कट ऑफ आपका साठ, इकसठ या बासठ पे बन जाए। इस हिसाब से जिस हिसाब से पेपर बना है, अगर पेपर का स्तर आसान हुआ तो सत्तर पार भी, पचहत्तर पार भी, क्योंकि हाई कट ऑफ सब में जा रहा है। ये मत सोचेगा कि पचपन सौ बारह वैकेंसी पचास हजार वैकेंसी है, है वो पांच हजार ही वैकेंसी, नो डाउट कि अपने अपने आयाम में वो बहुत ज्यादा है, लेकिन अगर कट ऑफ की बात किया जाए तो पांच हजार वैकेंसी कट ऑफ को हाई करने के लिए बहुत मिनिमम होती है, ये ध्यान देना। तो इसलिए सेफ स्कोर आपको हंड्रेड में कम से कम सत्तर प्लस तो लेके आना ही आना है। और ये तब आएगा जब आप अपनी स्कोर को अस्सी टारगेट करके चलोगे, तब आप कहीं सत्तर पे आके गिरोगे। मतलब अस्सी सही क्वेश्चन आपको एग्जाम में एनी how करके आना है। अब अस्सी सही क्वेश्चन आपको करने के लिए ये भी समझते हुए चलना, अगर आपको अस्सी सही क्वेश्चन करना है, हाँ, अगर आपको अस्सी सही क्वेश्चन करना है तो भाई हिंदी में जैसे हिंदी पूछी जाती है उस आता उस हिसाब से मैं बोलूं तो कम से कम 25 प्लस, अगर 25 से नीचे हिंदी में जाते हो तो इसका मतलब आपका पेपर बेकार करके आ रहे हो, इसका मतलब तैयारी आपकी कमजोर है, क्योंकि हिंदी स्कोरिंग सब्जेक्ट है, यहाँ पे कम नहीं करना है। ऐसे रीजनिंग में, रीजनिंग आपका कितना है, पंद्रह है, तो रीजनिंग अगर पंद्रह है तो कम से कम बारह प्लस स्कोर करके आना है। सिमिलरली अगर आप यूपी की बात करो, यूपी आपकी बीस है, यूपी बीस में भी कम से कम पंद्रह प्लस स्कोर करके आना ही आना है। ये मैं बहुत सेफ लेके चल रहा हूं कि आपको इतना हालांकि रिलैक्स नहीं होना है, ये मिनिमम कटने पिटने के बाद बता रहा हूं कि इतना आपका होना चाहिए, जबकि आप ये हिसाब से करके आओगे कि आपके हिंदी में कम से कम सत्ताईस सही हो, आपके रीजनिंग में चलो बारह ही सही हो रहे हैं और इसमें आपके कम से कम सत्रह सही हो। ये आपका एक एक्सपेक्टेड अटेम्प्ट, ये अटेम्प्ट है, जो आपका अटेम्प्ट है इसे मैं अटेम्प्ट की बात कर रहा हूं, और ये आपका क्या है, ये आपका स्कोर है। इतना आपको क्या करना है, इतना आपको स्कोर करना है, ये आपका मार्क्स है। उसके बाद आपके दो विषय बचते हैं, एक आपका क्या बचता है, कंप्यूटर बचता है, और एक आपका क्या बचता है, जनरल अवेयरनेस या जीएस या करंट अफेयर्स बचता है। कंप्यूटर में आपको पंद्रह में कम से कम नहीं तो ग्यारह प्लस स्कोर करना है, और जीए जीएस में क्योंकि ये बीस में कम स्कोरिंग होता है, अगर इसमें दस से बारह भी पाते हो तो ये बहुत अच्छा स्कोर माना जाता है, जो आप केवल करंट के बदौलत और स्टैटिक की बदौलत पा सकते हो। तो अगर इसके हिसाब से कर लोगे तो पच्चीस पंद्रह, यहाँ पे चालीस चालीस और बारह बावन, बावन और ग्यारह कितना हो जाएगा, तिरपन और तिरसठ, तिरसठ और दस तिहत्तर, मतलब कि तिहत्तर से पचहत्तर क्वेश्चन आपका यहाँ पे स्कोर बनेगा, और भी कम हो जाएगा। वही मैं बोल रहा हूँ सत्तर प्लस, और यही अगर आप अटेम्प्ट करोगे तो अटेम्प्ट आपको कम से कम क्या करना है, अस्सी करना है, ये लेके चलना है। लेकिन मैं फिर से बोल रहा हूँ ये इतना हलवा नहीं है, इतना आसान नहीं है, ये बहुत कठिन है इतना करना, क्योंकि आप पेपर का स्तर देख रहे हो। तो ऐसे करने के लिए अब सबसे बड़ी बात है कि ये, ये होता है कि तैयारी कौन करे, तैयारी कौन करे, क्योंकि जब मैं आपको ये बोलता हूं कि तैयारी कहां से करें तो ये तो मैं सिंपल से बोलूंगा कि हाँ भाई आप Pariksha Plus से तैयारी कर सकते हो, लेकिन किसको तैयारी करवाएं, कौन तैयारी करेगा, उसके लिए बहुत अच्छा आंकड़ा मैं आपके सामने लेके आया हूं कि लगभग कट ऑफ कितना जाएगा। तो आंकड़े आप देख लो, ये जो वैकेंसी है इसमें आपके लगभग पचपन सौ पचपन सौ बारह पद है, मैं अट्ठारह क्यों लिख रहा हूं, है ना, एक बार देख लीजिएगा, पचपन सौ बारह पद है लगभग। जूनियर असिस्टेंट जो 2022-23 में बारह सौ बासठ पद आए थे, उसमें इकतालीस हजार सैंतीस बच्चे क्या हुए थे, इकतालीस हजार सैंतीस बच्चे यहाँ पे शॉर्टलिस्ट हुए थे, मतलब वो बत्तीस गुना थे। जो पीईटी का स्कोर था वो कितना था, इकहत्तर दशमलव आठ सात। ऐसे एक बीपीओ की वैकेंसी है, अभी इसमें तुरंत शॉर्ट लिस्ट हुए हैं, इसमें चौदह सौ अड़सठ के सापेक्ष छाछठ हजार यानी कि पैंतालीस गुना बच्चे हुए हैं और इसका स्कोर है उनहत्तर। यानी आप ये बोल सकते हो कि अगर ये दोनों वैकेंसी लगभग सेम ट्वेल्थ वाले ही हैं और इसमें क्या है लगभग एलिजिबिलिटी भी सेम ही है, तो एक ही प्रकार के बच्चे दोनों में बैठते हैं, दोनों अलग प्रकार के बच्चे नहीं होते हैं। तो इस हिसाब से अगर देख सकते हो कि फॉर्म सिमिलर काइंड ऑफ बच्चे भरे होंगे तो इकहत्तर, जब इकहत्तर दशमलव आठ सात था तो इसके ऊपर कितने बच्चे मिले इन्हें, इन्हें इकतालीस हजार सैंतीस बच्चे मिले। और जब स्कोर कितना आया उनहत्तर दशमलव जीरो पांच आया तो इन्हें कितने बच्चे मिले, इन्हें छाछठ हजार छह सौ इक्यानवे बच्चे मिले। कहने का मतलब ये कि अगर इसके स्कोर को माइनस कर दिया जाए तो लगभग दो दशमलव आठ मार्क पे कितने बच्चे हैं, अगर यहाँ पे देखा जाए तो नौ और सोलह, सोलह और नौ देखा जाए तो लगभग चौबीस हजार या पच्चीस हजार बच्चे, चौबीस हजार बोल दो, लगभग चौबीस हजार बच्चे या बोल सकते हो कि एक नंबर पे अप्रोक्स में, एक नंबर पे अप्रोक्स में कितने, नौ से दस हजार बच्चे, है ना। यहाँ पे इकतालीस हजार से लेके छाछठ हजार तो नौ हजार और यहाँ पे सोलह हजार, सोलह और नौ पच्चीस हजार बच्चे कितने अंक पे आए हैं, लगभग दो दशमलव आठ अंक पे पच्चीस आ रहे हैं। तो ऐसे अगर एक पेज आ जाए तो पच्चीस बट्टे तीन यानी कि आठ से नौ हजार, एक नंबर पे नौ से दस हजार बच्चे क्या हो रहे हैं, मूव कर रहे हैं। तो जैसे एक नंबर कट ऑफ नीचे आएगा तो उस पर दस हजार बच्चे नीचे आएंगे। और अगर यहाँ पे टोटल पचपन सौ बारह पद है, पचपन सौ बारह पद में अगर ये तीस गुना, यहाँ पे अगर तीस गुना बुलाएंगे तो एक लाख पैंसठ हजार पांच सौ चालीस बच्चे होंगे, क्योंकि कहे तो ये पंद्रह गुना है रहे, कहे तो पंद्रह गुना ही रह रहे हैं, लेकिन किसी वैकेंसी में तीस गुना देखा गया, किसी में बत्तीस देखा गया, किसी में पैंतालीस देखा गया। इसी हिसाब से अगर हम लोग कैलकुलेशन करें तो पंद्रह गुना पे इतने बच्चे, बत्तीस गुना पे एक लाख छिहत्तर बच्चे और पैंतालीस गुना पे कितना, दो लाख बीस हजार बच्चे। मतलब आप ऐसे बोल सकते हो कि जब छाछठ हजार बच्चे, छाछठ हजार बच्चे कितने नंबर पे पा रहे हैं, उनहत्तर पे पा रहे हैं, तो अगर मुझे एक लाख पैंसठ हजार बच्चे चाहिए, मतलब एक लाख अतिरिक्त बच्चे आए और हर दस हजार पे एक बच्चा आ जा रहा है, तो इसका मतलब दस नंबर नीचे आना चाहिए। कहने का मतलब ये जो कट ऑफ है ये कहां से उनहत्तर दशमलव जीरो पांच से अगर स्ट्रेट फॉरवर्ड में देखा जाए तो उनसठ दशमलव जीरो पांच आ जाएगा। लेकिन जो रेशियो ऊपर रहता है वही रेशियो नीचे नहीं रहता। शुरुआत में हो सकता है एक नंबर पे दस ही बच्चा हो, उसके बाद हो सकता है एक नंबर पे एक हजार बच्चा हो, फिर हो सकता है एक नंबर पे दस हजार बच्चा हो, फिर हो सकता है एक नंबर पे पंद्रह बीस हजार बच्चा हो। तो ये जैसे जैसे नंबर नीचे आता है वैसे वैसे बच्चों की संख्या बढ़ती जाती है। तो उस हिसाब से अगर भी देखा जाए, सेफ जोन में चला जाए तो भी अगर ये कितना, अगर तीस गुना बुलाए जाएंगे तो आपका जो इस, जो कट ऑफ जाना चाहिए वो बासठ से तिरसठ जाना चाहिए, इससे ज्यादा नहीं जाएगा।
अगर ये 32 गुना बुला रहे हैं तो ये कितना जाना चाहिए, इकसठ से बासठ जाना चाहिए। और अगर ये 45 गुना यहाँ पे हो जाते हैं तब तो मजा ही आ जाएगा। फिर आपका ये क्या हो जाएंगे, ये आपके अट्ठावन, अट्ठावन गुना अट्ठावन स्कोर, ये मैं पीईटी का स्कोर बता रहा हूं, पीईटी 2022 का स्कोर बता रहा हूं। यानी जो बच्चे ये नंबर पा रहे हैं फिर से देख लेना और इसे चाहे आप स्क्रीनशॉट ले लेना, यही जितना मैं बता रहा हूं लगभग यही ना गया तो आप देखिएगा। ये अगर आप इसे देखोगे इस हिसाब से अगर 30 गुना, अब ये कितना गुना बुला ले बात अलग है, ये अगर 30 गुना बुला रहे हैं तो कितना जा रहा है, यहाँ पे बासठ तिरसठ नंबर जा रहा है। और अगर 45 गुना बुला रहे हैं तो ये अट्ठावन के आसपास जा रहा है, मतलब आपका स्कोर अट्ठावन से बासठ, या मैं इसे बोल सकता हूं 60 प्लस माइनस दो, अगर ये आपका कट ऑफ ना रहा तो देखिएगा इस ये जो स्कोर बच्चा पा रहा है अट्ठावन से बासठ, जनरल कैटेगरी का बता रहा हूं, बाकी कैटेगरी वालों का नीचे ही जाएगा और जो हॉरिजॉन्टल है उनका और नीचे जाएगा। इस हिसाब से आपको तैयारी करनी है और बच्चे अपनी तैयारी स्टार्ट कर दो। कहां से तैयारी आपको स्टार्ट करनी है उसका मैं पूरा डिटेल दे दे रहा हूं। टीम Pariksha Plus एक बहुत बेहतरीन बैच इसके लिए चला रही है, बहुत बेहतरीन बैच चला रही है और इसके लिए आपको ये तमाम जो किताबें हैं ये किताबें आपको उपलब्ध करवाई जा रही हैं, जिसमें आपको जनरल अवेयरनेस की, यूपी स्पेशल की, जैसे यूपी ट्रिपल एस पेपर बनाता है, रीजनिंग की, हिंदी की और उसके बाद जूनियर असिस्टेंट की, इन सब की बहुत बेहतरीन इनके जो डेमो भी हैं वो आप तुरंत ही Pariksha Plus ऐप पे जाके डेमो नोट्स क्या कर सकते हो, देख सकते हो। Pariksha Plus ऐप आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो या फिर आप हमारी वेबसाइट पे live dot Pariksha plus dot O R G पे जाओगे, live dot Pariksha plus dot O R G, आप कोर्सेज में जाओगे, कोर्सेज में जाने के बाद आप UP triple S C section में जाओगे तो वहां पे आपको UP triple S C junior assistant, ये UP triple S C section में जाओगे, यहाँ पे आपको पहले ही दिखेगा। और ये मात्र चार सौ निन्यानवे रुपए में, मतलब अगर इसमें जीएसटी वगैरह सब कुछ जो जोड़ जाड़ के कितने में है, चार सौ निन्यानवे में जो ऑफर प्राइस आपका चल रहा है। और इसे आप देखते हो तो इसमें live classes plus recorded classes, test series, PDF notes, doubt session सब कुछ दिया जा रहा है। बहुत बेहतरीन इसमें कंटेंट आपको दिया जा रहा है। इसमें अगर आपको डेमो देखना है तो वो डेमो भी आपको यहाँ पे पीडीएफ फ्री लगे मिल जाएंगे। आप कंप्यूटर के, यूपी के जो भी आपको पीडीएफ देखना है आपको डेमो देख सकते हो। बहुत बेहतरीन बैच है, इसमें लाइव क्लासेस, लाइव क्लासेस के साथ रिकॉर्डेड क्लासेस, और सबसे बड़ी बात है कि इसमें आपका जो क्लास की पीडीएफ है, साथ में एक बहुत डेडिकेटेड नोट्स, जो प्रिंटेबल नोट्स आपको दिए जाते हैं, जिसका डेमो आप देख सकते हो। यहाँ पे आप ये जो आपका डेमो होंगे, जैसे करंट अफेयर्स की पीडीएफ है, तो ये इस प्रकार से आपकी पूरा जो बुकलेट होती है, जो किताबें होती हैं वो होगा। और एक एक किताब बहुत इमेज के फॉर्म में, चाहे आप कंप्यूटर की बात करो, चाहे आप यूपी की बात करो, चाहे भूगोल की बात करो, इमेज के माध्यम से एकदम बहुत बेहतरीन है, तो करंट की है, बहुत बेहतरीन किताबें आपको क्या होती हैं यहाँ पे दी जाती हैं। ये किताबें पीडीएफ के फॉर्म में होती हैं, जो आप क्या कर सकते हो, जो आप प्रिंट करा सकते हो। और ये वही सारी किताबें इसमें आपको अगर देखा जाए तो पांच विषय के लिए आपकी पांच किताबें हैं, general awareness, UP special, reasoning, Hindi, computer और इसके बाद आपका करंट अफेयर्स भी। ये बैच आपका मात्र चार सौ निन्यानवे रुपए में है, तो अभी इस बैच से आप जुड़ सकते हो। बहुत बेहतरीन इसमें तैयारी कराई जानी है और इसकी जो वैलिडिटी है टिल एग्जाम तक रहेगी। हालांकि मैं आपको बोलूं कि बहुत ज्यादा अगर इसमें आप खुद से भी तैयारी करना चाहते हो तो खुद से भी तैयारी कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि आप किसी संस्था से जुड़ो, लेकिन एक संस्था से जुड़ने के बाद आपको एक बहुत बेहतरीन क्या मिलता है, मार्गदर्शन मिलता है और आपको एक जो रिसोर्सेज हैं, जो हम लोग की मेहनत होती है आपको एक बेहतरीन रिसोर्स देने की। क्योंकि अभी आप चाहे मुख्य सेविका का पेपर देखो, आप चाहे वीडियो का पेपर देखो, किसी का भी पेपर देखोगे तो Pariksha Plus से लगातार बहुत ही बेहतरीन तरीके से मिनिमम 70 टू 80% कंटेंट डायरेक्ट फंसते आए हुए हैं। और अगर देखो हर साल हजारों सिलेक्शन देने की जो सबसे कम समय में सबसे बढ़ती हुई टीम है वो टीम Pariksha Plus है। हालांकि जो बच्चे पहले से जुड़े हैं उनको बहुत बहुत आभार, जो बच्चे जुड़ना चाहते हैं Pariksha Plus ऐप डाउनलोड कर लीजिए गूगल प्ले स्टोर से और आप इस बैच से जुड़ सकते हो। अगर आपके इसके अतिरिक्त कोई प्रश्न है तो आप हमसे नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो या फिर आप हमारे जो नंबर हैं उन पे क्या कर सकते हो, कॉल कर सकते हो। नंबर एक बार देख लीजिए nine four five triple zero six double zero seven या फिर nine one two nine six nine seven zero eight zero, इन पे क्या कर सकते हो, कॉल कर सकते हो किसी भी तकनीकी समस्या के लिए। उम्मीद है ये सेशन आपको पसंद आया होगा, एक रणनीति आपको समझ में आई होगी किस प्रकार से हमें कनिष्ठ सहायक जूनियर असिस्टेंट की तैयारी करनी है और कहीं ना कहीं आपको अंदर एक कॉन्फिडेंस भी आया होगा, नहीं यार इस एग्जाम में मैं बैठ सकता हूं, एग्जाम में मैं क्रैक कर सकता हूं। हाँ, ये थोड़ा सा मैंने ये तो बताया कि इसमें टफ है, लेकिन इसका प्लस पॉइंट ये भी है कि जब पेपर का स्तर कंपटीशन टफ होता है तो आपको मेहनत थोड़ी सी अलग तरीके से करनी होती है और रणनीतिक तरीके से करनी होती है और इस हिसाब से कर लेते हो तो आपका सिलेक्शन भी निश्चित होता है। बहुत बेहतरीन पद है, बहुत बेहतरीन वैकेंसी है, बहुत ज्यादा पद है, इस अवसर को मत चूकिए। बहुत ज्यादा बच्चे इसमें क्या होंगे, अभी कट ऑफ भी बहुत नीचे जाएगा तो बहुत ज्यादा बच्चों को अवसर भी मिल सकता है। फिर मिलेंगे, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, बहुत बहुत आभार।